दोस्तों, 2024 EV Manufacturers के लिए तो अच्छा रहा ही है, बट जो हम जैसे ग्राहक है, उनके लिए भी काफी अच्छा रहा है, क्योंकि इस बर कंपनियों ने काफी तगड़े offers दी है, और ऐसे में हम जैसे ग्राहकों के लिए बहुत बेनिफिट होता है, और कंपनियों के लिए तो ब Ola Company हो गई, Ather Company होगी, क्या करती है, offers प्रोवाइड करती है, जैसे Ola S1X Plus का offer था, 89,999 में आप गाड़ी ले जा सकते, और ट्रस्ट में उस offer में वो गाड़ी बहुत अच्छी थी और ऐसे में उनके sales नंबर भी बहुत जादा बूम हुए थे, Ather ने भी same process किया, Ather 450 इस का price cut down करके 1,9999 कर दिया, और last month के sales report में देखोगे, तो Ather कंपणी ने बहुत अच्छा जम किया, जह 4,500 हुआ था, December मैं, January में हुआ, सीधा 9,000, जो की देखा जा तो काफी बड़ा नंबर है, और वैसे भी top 5 list में अच्छी कंपणी आ चुकी है, 5th position में है, Ampere Company, बट हम इतन बट राइट नौ इनकी भी demand बहुत बढ़ चुकी, अच्छी खासे sale हो रहे, offers ही continuous provide कर रहे, बाकी company offers हटा देती है, बट Vida company ने offers बिल्कुल भी नहीं हटा है, continuous provide कर रहे, कुछ ने कुछ प्रोवाइट कर रहे, बट करे जा रही है, दिवाली सीजन में भी 38,000 कुछ का इनक company भी 6th position में थी, 6th position में ऐसी जगे पर आ चुकी है, कहां वो top 10 list में भी नहीं थी, और अभी के टाय में 6th position में बैट हुई है, Vida V1 Pro, जबकि एक ही गाली उनके पास, उसके बावजुद भी भाई, क्या sale कर रहे, flip card Amazon में लिस्टेड है, वहाँ पर अच्छ खासा offer चल रहा continuous उनकी offers चलते हैं, और ऐसे हम उनकी demand बढ़ रही है, हो सकता है, फरवरी महिने का sales report आए, उसमें आपको top 5 list में, वह जो cream company होती है, वह आपको देखने में बिलेगी, जैसे, Ola, Ather, Bajaj, TVS, और अब hero motocop, वैसे तो भी 5th position में, empire company है, बड़ मेरे को लग नहीं रहा है, कि मैंने के, जो EV sales report आएंगे, उसमें कहीं भी 5th position में, empire company देखने मिलें, क्योंकि उसके जगा, hero motocop ज़रू ले लेगी, क्योंकि उनकी demand बढ़ते जा रही है, और premium गाड़ी है, और non company है, hero motocop, यार, फिर तो चलता ही है, और प्लस भाई, एक ऐसी चीजे है, जो actual में premium category की ग घर से electricity, वो parking तक कैसे पहुचा है, तो वैसी जगे पर ये remote battery काफी काम आती है, और वो लोग actual में, Vida V1 Pro ज़रू पर्चेस करते हैं, और करते ही है, मैंने काफी जगा ये देखा है, कि मेरे चार्जिंग का issue है, इस कारान से मैंने Vida की गाड़ी ली है, तो देखो, simple सी बात रिमोवल बैटरी है, निकालो, घर ले जाओ और चार्ज करो, अब ये सारी चीज में आपको क्यों बता रहो, क्योंकि Vida Company continuous जो offer प्रवाइड करी है, वो इस मेने भी continue है, और flip card और Amazon से भी लेते हैं, तो वहाँ पर लिस्टेट है ये गाड़ी, 1,45,900 और अभी offer चल रहा है 27,000, अगर आप कोई भी card से payment करते हो, 27,000 का सीधा off, ये गाड़ी आपको मिलती है, 1,18,900 रुबे में, और ये गाड़ी में जो जो features है, like touch screen मिलता है, 7 inch का screen है, side mounted, PMSS motor मिलता है, removal battery, जिसकी overall capacity है, 3.9 kWh और 110 km की range प्रोवाइड करता है, अच्छी कासी speed है, और आपको ये build काफी ठिक ठाक मिलती है, all LED setup है, under seat storage भी अच्छी कासी है, एक helmet आप आराम से रख सकते हैं, और removal battery तो सबसे important चीज है, आज केल के time पे, जहां पर charging infrastructure का थोड़ा issue है, या charging करने का थोड़ा issue है, वहां पर ये गाड़ी actual में shine करती है, और अगर आप इस गाड़ी को लेना चा होगे, वहां पर अभी आपको touchscreen मिलते हैं, बट कुछ company है जो touchscreen provide नहीं करती है, इस price point में, ये गाड़ी एक premium category की गाड़ी है, और देखने में भी अच्छी है, और competition में भी खरी उतर रही है, और देख सकतो sales report भी काफी तकड़े है, तो देखा जाए तो ये offer के through, यहां पर ये गाड़ी काफी अच्छी बेकरी है, और अगर आप भी लेने का सोच रहे हो, hero की Vida V1 Pro, then आप Flipkart Amazon से लोग होगे, तो अच्छा खासा off मिल रहा है, और काफी जादा पैसे बचा सकतों काफी लोग purchase भी कर रहे है, तो दोस्तों, आज के update में बस यही ता वीडियो च्छ